नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश कुमार पांडे आपका Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर तहे दिल से स्वागत करता हूं। और आज हम लोग जिस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं और जो हम लोग पढ़ने वाले हैं उसको शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा आपसे बात करना चाह रहा हूं। और ये बात ये करना चाह रहा हूं कि अब Competition Community जो है वो अब MPPSC के लिए भी, मतलब MPPSC की तैयारी के लिए भी आप लोग के साथ खड़ी है। और मैं Competition Community की तरफ से आप सबका तहे दिल से स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि Competition Community के द्वारा जो ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है MPPSC प्री के लिए, जो Crash Course स्टार्ट किया गया है, जो एमसीक्यू स्टार्ट किया गया है, ये आपकी सफलता में बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। और आप लोगों को जिस प्रकार की जो भी तकलीफ हो रही है स्टडी करने में या क्वेश्चन सॉल्व करने में या कोई भी सब्जेक्ट पढ़ने में, Competition Community और हम सारे टीचर्स और हम सब मिल करके आपकी उस समस्या का समाधान करेंगे। तो मैं दिनेश कुमार पांडे फिर से अपने नाम को रिपीट कर रहा हूं और आपके साथ आज एमसीक्यू लेकर के आया हूं, जो Competition Community के द्वारा MPPSC प्री के लिए जो एमसीक्यू सीरीज शुरू की गई है उसका आज पहला, मैं अपना आज पहला आपके साथ प्रोग्राम लेकर के आया हूं, ऑनलाइन प्रोग्राम लेकर के आया हूं इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और आज मैं आपको MPPSC में जो सिलेबस दिया हुआ है और उसमें जो एक सब्जेक्ट है इकोनॉमिक्स, उसके एमसीक्यू सॉल्व कराऊंगा। और ये उम्मीद करूंगा कि आज जो हम लोग स्टडी करेंगे वो आप लोगों के लिए बेहतर होगा और आपकी स्टडी के लिए भी वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। और उम्मीद ये भी करूंगा कि आज जिस टॉपिक पर हम 25 क्वेश्चन एमसीक्यू सॉल्व करेंगे वो, वो आपके एग्जाम की तैयारी में एक भूमिका अदा करेगा कि आपको अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया तो वो आपसे बने, ठीक। और इसी के साथ ही मैं आपका फिर से एक बार Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। आइए तो हम सब मिलकर के अच्छे स्टडी करें और अपनी सफलता जो आज तक हम इस चीज़ से पीछे होते जा रहे थे या किस कारण से हमें जो सफलता नहीं मिल पा रही थी उसकी वजह से हम अपने मंजिल पर नहीं पहुंच पा रहे थे, तो अब ये जो हमारी मतलब जो मंजिल पे ना पहुंचने की जो वजह है उस वजह को ढूंढ करके उसका समस्या का निराकरण करके हम आगे बढ़ते हैं। और मैं उम्मीद करता हूं और मैं क्या, हम Competition Community की पूरी टीम ये उम्मीद करती है कि आपकी समस्याओं का, आपके समस्याओं का जो भी समाधान हो हम निकालने की पूरी कोशिश करेंगे। और इसी के साथ मैं इस एमसीक्यू सीरीज की शुरुआत करता हूं और मेरा सब्जेक्ट जो है वो है आपका अर्थव्यवस्था।
इकोनॉमिक्स। ठीक, तो आज 25 क्वेश्चन बनाएंगे हम लोग। ठीक, और इसी के साथ इस 25 क्वेश्चन में किस लेवल के क्वेश्चन गए हैं, कितने हाई लेवल के हैं, हार्ड है, मतलब इजी है, कैसा है, ये सारी चीजें आपको अभी यहाँ पर दिखेंगी। 25 क्वेश्चन बस हैं और 25 क्वेश्चन आपको मैं 25 या 30 मिनट्स में कंप्लीट करूंगा। देखिए जितने कम समय में हम इस एमसीक्यू को सॉल्व करेंगे, क्योंकि सामान्यतः ये हो कि अगर हम सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो सब्जेक्ट ऐसा है कि अगर आपको उस विषय में नॉलेज है या उसके विषय के बारे में आपको मालूम है तो उसके क्वेश्चन आपको मैक्सिमम एक मिनट में या एक मिनट से कम में बन जाते हैं। मैक्सिमम ये इतना टाइम लगता है, ठीक, क्योंकि अगर आंसर मालूम है तो क्वेश्चन पढ़े, आंसर में टिक लगा दिए, क्लियर। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं कूट वाले होते हैं जिसको समय लगता है पढ़ने में या उसको समझने में, तो उसके लिए कोई अलग प्रॉब्लम, उसके लिए मैं अलग जब नेक्स्ट वीडियो लेकर के आऊँगा तो उसके भी समस्याओं का समाधान आपका मैं करूंगा, ठीक है ना। तो चलिए बात बहुत हो गई, अब स्टार्ट किया जाए अपनी स्टडी। तो स्टडी में मैं लेकर के आया हूं industry policy. तो इसका सबसे पहला क्वेश्चन industry policy का पहले ही क्वेश्चन पूछा है कि औद्योगिक नीति, सर्वप्रथम औद्योगिक नीति कहां पर आई। ठीक, पहले क्वेश्चन क्या पूछा है आपसे कि सर्वप्रथम औद्योगिक नीति कहां पर आई, तो किस देश में आई पूछा है। तो सबसे पहले औद्योगिक नीति आई थी आपकी फ्रांस में। कहां आई थी? फ्रांस में सबसे पहले क्या आई थी? औद्योगिक क्रांति, इंडस्ट्री रिवोल्यूशन। सिंपल क्वेश्चन, सरल क्वेश्चन, आराम से याद होगा, याद भी करते चलिए और उसको सॉल्व भी करते चलिए। तो सबसे पहले इंडस्ट्री रिवोल्यूशन कहां आया था आपका? फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत में औद्योगिक क्रांति का जनक किसे कहते हैं? कौन है भारत में इंडस्ट्री रिवोल्यूशन का फाउंडर? तो जिसके समय में सर्वप्रथम industry policy आई थी और जिस व्यक्ति ने लाया था इस industry policy को, उसी को ही कहा जाता है भारत में औद्योगिक क्रांति का जनक। तो ये आया था आपका 1948 में भारत की पहली औद्योगिक नीति श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा। तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा जब पहली industry policy आई तो उनको ही कहा जाता है फाउंडर ऑफ इंडस्ट्रियल, मतलब इंडस्ट्री, इंडस्ट्री के फाउंडर, औद्योगिक क्रांति के जनक, इंडस्ट्री रिवोल्यूशन के जनक कहा जाता है या इंडस्ट्री रिवोल्यूशन के फाउंडर कहा जाता है। तो कौन है वो? श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो आंसर इज ए. ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, किस उद्योग को आधारभूत उद्योग कहते हैं? Which industries is called basic industries. देखो भारत में आठ प्रकार की जो इंडस्ट्रीज है उन्हें कहा जाता है कोर सेक्टर।
ये जो चार ऑप्शन है, ये चारों के चारों आपके बेसिक इंडस्ट्रीज हैं, आधारभूत उद्योग हैं। मगर क्वेश्चन में जब चार ऑप्शन है और चारों के चारों आपको मालूम है कि चारों के चारों बेसिक इंडस्ट्रीज है, तो आपको चुनना कोई एक है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज जो है और वो है आपका स्टील इंडस्ट्रीज। तो आंसर क्या होगा आपका? आंसर होगा आपका स्टील। तो आंसर इज ए. आंसर क्या होगा? ए होगा। क्लियर? नेक्स्ट, भारत में औद्योगिक क्रांति की शुरुआत कब हुई? When did the industry revolution start in India? तो जब औद्योगिक नीति आई, industry policy आई 1948 में, तभी शुरू हो गया था औद्योगिक क्रांति या इंडस्ट्री रिवॉल्यूशन। तो इसका आंसर क्या होगा? 1948। देखो एकदम सिंपल सिंपल, मैं बोला ना कि अगर आप जीएस पढ़ रहे हैं और जीएस के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, आपको आंसर मालूम है, तो एक मिनट से भी कम समय लगता है उसके क्वेश्चन को सॉल्व करने में, एक मिनट से भी कम, अगर आपको उसके आंसर मालूम है तो, आपने उसको पढ़ा हुआ है तो ठीक है, क्लियर। तो कम से कम समय में सॉल्व करने का तरीका यह है कि आप उसको अच्छे से पढ़िए और उसके बाद फिर उसका क्या सॉल्व कीजिए, एमसीक्यू सॉल्व कीजिए। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम औद्योगिक नीति का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो जब 1948 में पहली औद्योगिक नीति आई, ठीक, industry policy आई, तो ये समय था 1948 का। 15 अगस्त 1947 को हम आजाद हुए, 15 अगस्त को, और उसी समय हमारे देश का विभाजन भी हुआ। और हमारी आज़ादी से पहले ही, या ये बोल सकते हैं कि विश्व में दो प्रकार की इकोनॉमिक्स चल रही थी, अर्थव्यवस्था चल रही थी, एक कैपिटलिज्म और एक सोशलिज्म, मतलब एक पूंजीवादी और एक समाजवादी। हमें जब आज़ादी मिली तो हम तो वैसे ही क्या थे, एकदम गरीब। गरीब कहने का मतलब ये था कि हमारे पास कुछ चीज था ही नहीं। एक तो आज़ादी भी इतनी 200 साल अंग्रेज लोग, 200-250 साल अंग्रेज लोग शासन किए, लूटपाट मचाए, सब कुछ धन दौलत लूट कर ले गए, लेकर के गए, और प्लस फिर आ गया विभाजन। तो ये दोनों की दोनों चीज़ों ने बहुत तबाह करके रखा हुआ था। जब हमें आज़ादी मिली तो हमें सबसे पहले तो ये डिसाइड करना था कि हमारी, हमारा जो इकोनॉमिक्स है, हमारी जो अर्थव्यवस्था होगी या हमारी देश में जो भी नीतियाँ बनेंगी उसका स्वरूप क्या होगा। तो पहली औद्योगिक नीति में हमने अपनी अर्थव्यवस्था का स्वरूप निर्धारित किया कि हमारी अर्थव्यवस्था का स्वरूप क्या होगा। तो हमने उसका स्ट्रक्चर डिसाइड किया, मिक्स्ड इकोनॉमिक्स। अब मिक्स्ड इकोनॉमिक्स क्या होता है वो आपको मैं धीरे-धीरे आगे बताऊंगा कि उसको क्या कहते हैं, किसको बोलते हैं मिक्स्ड इकोनॉमिक्स। ठीक, पहले क्वेश्चन ये है कि पहली औद्योगिक नीति में हमारी अर्थव्यवस्था का स्वरूप मतलब क्या किया गया, तो क्या किया गया था, अर्थव्यवस्था का स्वरूप निर्धारित किया गया था, determining the nature of economic. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी उद्योगों की स्थापना कब प्रारंभ हुई, हैवी इंडस्ट्रीज कब स्टार्ट हुए? तो देखो <clears throat> हमें आज़ादी जब मिली तो उसके बाद हमने दो चीज शुरुआत किया। एक तो फाइव इयर्स प्लानिंग की शुरुआत की हमने, और अपने इंडस्ट्रीज को बढ़ाने के लिए भी हमने क्या लाया, industry policy लाई। जब फाइव इयर्स प्लानिंग स्टार्ट किया हमने तो जो सेकंड फाइव इयर्स प्लानिंग था, दूसरी पंचवर्षीय जो योजना थी, इसका टाइम पीरियड था 1956 से 1961 तक, ठीक। और इस सेकंड इन फाइव इयर्स प्लानिंग का हमने जो बेस रखा था, हमने जो गोल रखा था कि हम किसको डेवलप करेंगे, तो वो था आपका इंडस्ट्रीज, उद्योगों पर ज़्यादा फोकस करने की बात कही गई थी इसमें। इसी समय हमने लाया था दूसरी इंडस्ट्रीज पॉलिसी 1956 में, ठीक। और इस इंडस्ट्रीज पॉलिसी में हमने बहुत सारे कंटेंट रखे, बहुत सारे पॉइंट्स रखे, उन्हीं में से एक पॉइंट था हैवी इंडस्ट्रीज, ठीक। तो भारी उद्योगों की स्थापना की शुरुआत हुई थी 1956 में। कब शुरू हुई? 1956, क्लियर, ठीक। उसके बाद दुर्गापुर स्टील प्लांट की शुरुआत किस औद्योगिक नीति के तहत हुई, ठीक। मतलब दुर्गापुर स्टील प्लांट कब लगा, कौन कौन सी industry policy पॉलिसी थी जब दुर्गापुर स्टील प्लांट लगा? दुर्गापुर आपका पड़ेगा पश्चिम बंगाल में, ठीक। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि हमने जो सेकेंड फाइव इयर्स प्लानिंग लाई थी उसी समय हमने हैवी इंडस्ट्रीज की स्थापना करना शुरू किया था। तो जो दुर्गापुर स्टील प्लांट था वो भी इसी समय बना दूसरी औद्योगिक नीति के तहत, ठीक, और दूसरी फाइव इयर्स प्लानिंग के तहत। और ये दुर्गापुर स्टील प्लांट जो था ये ब्रिटेन के सहयोग से बना था। इसको बनाने में हमारी हेल्प किया था किसने? ब्रिटेन ने। तो दूसरी औद्योगिक नीति मतलब दुर्गापुर स्टील प्लांट की शुरुआत किस औद्योगिक नीति के तहत हुई? तो दूसरी सेकेंड इंडस्ट्रीज पॉलिसी के तहत हमारी दुर्गापुर स्टील प्लांट जो पश्चिम बंगाल में है उसकी स्थापना हुई, ठीक, ओके। कौन से? सेकेंड इंडस्ट्रीज पॉलिसी के तहत, ओके, ठीक। देखिए बंद अर्थव्यवस्था कब आई? क्लोज इकोनॉमिक्स। तो क्लोज इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले देखो मैं जो आपको <clears throat> एमसीक्यू बता रहा हूं, मतलब जो industry policy मैं आपको बता रहा हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्लियर। और अभी तो केवल आपको मैं 25 क्वेश्चन इजी इजी बना बता रहा हूं, कुछ क्वेश्चन थोड़े से मिक्स्ड हैं, थोड़े से घुमावदार हैं। शुरुआत इजी से इसलिए कर रहा हूं तो क्योंकि यहां पर आपको किसी प्रकार का डाउट या कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि हम इसको पढ़ें और हमसे ये क्वेश्चन नहीं बन रहा, क्लियर। तो शुरुआत सरल से करो, सरल से शुरुआत करोगे, धीरे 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 आगे बढ़ोगे, तब जाके हाई लेवल पर पहुंचना, ठीक, क्लियर। क्योंकि जब पहली सीढ़ी चढ़ोगे तब ना मंजिल तक पहुंचोगे। तो पहली सीढ़ी कैसी होनी चाहिए? थोड़ी सी सरल, ताकि चलने में थोड़ा सा हमको कंफर्टेबल लगे। क्योंकि अगर हम पहला ही रास्ता पहला ही रास्ता अगर मैं पहले ही रास्ते में अगर हम हड़बड़ा गए तो आगे बढ़ेंगे कैसे? तो शुरुआत कैसे करो? शुरुआत ऐसे करो कि थोड़ा सा सरल चीज़ हो, फिर थोड़ा सा कठिन हो, फिर थोड़ा सा कठिन हो, मतलब हार्ड धीरे धीरे लेवल बढ़ता जाए। और जब धीरे धीरे लेवल बढ़ते जाएगा तो हमारा कॉन्फिडेंस भी बढ़ता जाएगा क्वेश्चन सॉल्व करने का, क्योंकि वो हमसे बनते जाएंगे। तो शुरुआत मैंने यही की है कि आपको एकदम इजी लेवल से स्टार्ट कर रहा हूं, ताकि धीरे धीरे हम जितना आगे चलते जाएंगे हार्ड लेवल आते जाएगा, और हार्ड लेवल आते जाएगा तो हमसे इजी क्वेश्चन भी बनेंगे और हार्ड क्वेश्चन भी बनेंगे। क्योंकि याद रखिए ये कंपटीशन है, और कंपटीशन एक ऐसी चीज़ होती है जहां केवल जो एग्जाम लेता है वो केवल ये बता देता है कि ये सिलेबस है, क्या पूछेगा, कैसे पूछेगा, पूछेगा भी कि नहीं पूछेगा ये भी नहीं मालूम, ठीक है। कितना डीप जाके क्वेश्चन करेंगे या कितना लेवल ऊपर इजी क्वेश्चन होगा कुछ नहीं मालूम। इसीलिए मैंने कहा कि हम इजी क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे और हम हाई लेवल पर भी जाएंगे और हम मिडिल लेवल पर भी रहेंगे। तीनों लेवल को लेकर के हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और इसी के लिए ही, इसी हिसाब से मैं आपके लिए 25 क्वेश्चन लाया हूं इंडस्ट्रीज पॉलिसी का, कि हम इजी क्वेश्चन भी सॉल्व कर रहे हैं, हम मीडियम भी जा रहे हैं, हम धीरे धीरे भी क्या जाएंगे, हार्ड लेवल पर भी जाएंगे, ठीक, क्लियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंद अर्थव्यवस्था कब आई? क्लोज इकोनॉमिक्स। तो क्लोज इकोनॉमिक्स क्या होता है कि किसी देश की ऐसी स्थिति या अर्थव्यवस्था का वह स्वरूप जिसमें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट को टोटली क्लोज कर दिया जाता है, जिसमें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट क्या हो, बंद हो, ना कहीं से आयात हो और ना कहीं से निर्यात हो, तो ऐसी व्यवस्था कहलाई जाती है बंद अर्थव्यवस्था। और ये अर्थव्यवस्था हमने लाई थी तीसरी औद्योगिक नीति 1977 में, जब भारत के पहले गैर कांग्रेसी व्यक्ति जो थे मोरारजी देसाई, वो बने थे प्रधानमंत्री, ठीक। तो बंद अर्थव्यवस्था कब आई? तो बंद अर्थव्यवस्था आई थी आपकी तीसरी औद्योगिक नीति 1977 में, ठीक। नेक्स्ट, आयात निर्यात पर पूर्णतः प्रतिबंध कब लगाया गया? अभी मैंने कहा कि बंद अर्थव्यवस्था का मतलब ही होता है आयात निर्यात पर प्रतिबंध लगाना। तो जब बंद अर्थव्यवस्था आई तब प्रतिबंध लगा। तो बंद अर्थव्यवस्था कब थी? 1977 में। देखो यहां पर दो चीजें से याद हो जाएगी कि बंद अर्थव्यवस्था कब आई, 1977 में। बंद अर्थव्यवस्था क्या है, क्लोज इकोनॉमिक्स क्या है, आयात निर्यात इंपोर्ट एक्सपोर्ट और बैन लगाना। तो दोनों प्रकार के क्वेश्चन आ गए, ठीक। तो अगर इसको घुमाया भी तो भी हमको वो चीज बनेगी, ओके, ठीक। भारत में उद्योगों के लिए उदारीकरण की नीति कब अपनाई गई? When was the policy of liberalisation adopted for industries in India? तो उदारीकरण की नीति, तो उदारीकरण क्या है? तो उदारीकरण को अगर अपन देख भी रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, तो उसका मतलब होता है उदारता, ठीक, ओके। उदार होना, एकदम किसी के प्रति उदार होना मतलब किसी के प्रति नरम होना, सॉफ्ट होना, हमने जब इंडस्ट्रीज पॉलिसी लाई थी तो हमारे यहाँ जो उद्योग लगाने के लिए नियम कानून थे बहुत हार्ड थे और बहुत ही कठिन थे नियम कानून के तहत उद्योग स्थापित करना। तो हमने क्या किया कि 1991 में हमने उद्योगों के लिए लाइसेंस प्रोसेस को सरल कर दिया और या तो ये बोल सकते हैं कि लाइसेंस की प्रक्रिया को ही समाप्त कर दिया, ये दोनों बोल सकते हैं अपन, ठीक। तो जिस उद्योग को लगाने के लिए हमने इतना हार्ड लेवल अपनाया था उसको हमने सॉफ्ट में कन्वर्ट कर दिया, और जब सॉफ्ट में कन्वर्ट हुआ तो कैसा लेवल पर हो गया, उदार लेवल पर हो गया, ठीक। तो उदारीकरण की नीति आई थी हमारी चौथी औद्योगिक नीति में 1991 में। कब आई थी? 1991 में आई थी। तो आंसर क्या हो जाएगा? 1991, ठीक। लाइसेंस पद्धति को कब समाप्त किया गया? तो लाइसेंस पद्धति को समाप्त किया गया था, मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा जब उदारीकरण की नीति अपनाए, तो लाइसेंस पद्धति ही किससे रिलेटेड है? उदारीकरण से रिलेटेड है, ठीक। तो जब उदारीकरण नीति अपनाए तो हमने लाइसेंस प्रोसेस को सरल कर दिया या समाप्त कर दिया। तो जब उदारीकरण आई होगी तभी लाइसेंस प्रक्रिया को सरल किया गया या समाप्त किया गया, तो दोनों से संबंधित क्वेश्चन हो गए। तो आंसर इसमें क्या हो जाएगा? आराम से बनेगा आपसे 1991। तो आंसर क्या हो गया? 1991 में क्या किया गया? लाइसेंस प्रोसेस को समाप्त किया गया। भारत में उदारीकरण के तहत क्या नीति नहीं अपनाई गई थी? Which policy was not adopted under liberalisation in India? मतलब उदारीकरण जब लाए थे तो उसमें क्या नहीं था? ओके, तो देखो एक उदारीकरण कब आई ये आपको बता दिया, किससे रिलेटेड थी ये आपको बता दिया। अब ये क्वेश्चन हमसे बनेगा, ठीक, कैसे बनेगा कि इसमें क्या है, पहला कंटेंट कि लाइसेंस पद्धति समाप्त हुआ, हाँ हुआ था। कुछ उद्योगों को लाइसेंस के अंतर्गत रखा गया, हाँ सरल किए गए और उनको लाइसेंस के अंतर्गत रखा गया। लघु उद्योगों के लिए नियम प्रक्रिया सरल की गई, चाहे हैवी इंडस्ट्रीज हो चाहे स्मॉल इंडस्ट्रीज हो, दोनों के लिए सरल क्या किए गए, रूल्स रेगुलेशन को ईजी किया गया। तो तीनों के तीनों काम हुए। तो आंसर क्या हो जाएगा इसमें? नन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं। क्लियर। फिर मुक्त बाजार से क्या तात्पर्य है, मतलब फ्री मार्केट। ओके, तो देखिए जो चौथी औद्योगिक नीति थी जो 1991 में आई थी, इसको लाए थे उस समय के तत्कालिक प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव और उस समय फाइनेंस मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह। मनमोहन सिंह एक ऐसे व्यक्ति हैं जो rbi के गवर्नर रह चुके हैं, जो फाइनेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं और प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। बस राष्ट्रपति बनना बचा है उनका, हो सके वो भी बन जाए, कोई भरोसा नहीं। क्लियर? ओके, कोई भरोसा नहीं है। पता चला मोदी जी की जगह कांग्रेस आ गई तो मनमोहन सिंह को पता चला राष्ट्रपति बना दिए, तो प्रधानमंत्री जब बने तो भी कुछ नहीं बोले, तो राष्ट्रपति तो कुछ बोलते ही नहीं है।
राष्ट्रपति कुछ बोलता नहीं तो उनके लिए तो प्रॉफिटेबल हो जाएगा कि कुछ बोलना ही नहीं पड़ेगा यहाँ पर, ठीक, ओके। खैर बहुत सम्मानीय व्यक्ति है, बहुत सम्मान करता हूं मैं उनका। वो ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने हमारी डूबती हुई इकोनॉमिक को खड़ा कर दिया था, मगर बस गलती उनसे ये हो गई कि जब वो प्रधानमंत्री बने तो कुछ बोल नहीं पाए, ठीक। खैर कोई बात नहीं, उस समय नहीं बोले, मगर जब बोलना था तब तो बोल दिया था उन्होंने, क्लियर। तो मुक्त बाजार से क्या तात्पर्य है? तो मुक्त बाजार से तात्पर्य क्या है कि फ्री मार्केट। फ्री मार्केट कहने का मतलब यह है कि हमने जब चौथी औद्योगिक नीति लाई थी 1991 में, तब हमने क्या किया था, तीन नीति अपनाई थी। एक एलपीजी बोलते हैं उसको, लिबराइजेशन, एल मतलब लिबराइजेशन, क्या बोलते हैं, एल पी जी बोला जाता है, एलपीजी बोलते हैं, ठीक। लिबराइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, मतलब उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण। तो वैश्वीकरण जो था वो ये था कि हमने सबके लिए मार्केट ओपनली खोल दिया था, मतलब खुला छोड़ दिया था एकदम, जैसे होता है ना खुला सांड कि छोड़ दो फिर कहीं भी भागता जाता है, तो हमने भी अपने मार्केट को एकदम खुला सांड की तरह खोल दिया था कि आओ डूबो, मतलब डूबो नहीं, आओ पैसा लगाओ और उद्योग स्टार्ट करो। तो हमने क्या किया, सबके लिए मार्केट ओपन कर दिया, और जब सबके लिए मार्केट ओपन कर दिया तो फ्री कर दिया। और आपको पता है कि फ्री एक ऐसी चीज है, ठीक, जिसको हर कोई चाहता है, चाहे वो किसी खाने में फ्री मिले, कोई प्रोडक्ट ले रहे हैं उसमें फ्री मिले, ठीक, या किसी भी चीज में फ्री मिले। तो फ्री तो हमको बहुत पसंद है, निःशुल्क चीजें हमें बहुत पसंद है, क्लियर। तो हमने भी क्या किया, मार्केट को फ्री कर दिया, और जब फ्री किया तो हमारे साथ साथ विदेशी भी आ गए कहाँ, भारत में। तो जब विदेशी भी भारत में आए तो यहीं पर क्या स्टार्ट हुआ था, वैश्वीकरण, या इसी को क्या बोला जाता है, ग्लोबलाइजेशन। तो फ्री मार्केट से क्या तात्पर्य है, तो फ्री मार्केट या मुक्त बाजार से क्या तात्पर्य है, ग्लोबलाइजेशन, या इसी को बोला जाता है वैश्वीकरण, ठीक है। नेक्स्ट, कौन उदारीकरण की नीति से संबंधित है? तो अभी मैंने बता दिया, जो कभी बोला नहीं प्रधानमंत्री रहने के बाद, उदार जरूर रहा, उदारता ही थी उसकी, उदार था तो इसी इसलिए बेचारा कुछ नहीं बोल पाया। जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने थे तो दैनिक भास्कर के एडिटोरियल पेज में एक बहुत, ए, मतलब दैनिक भास्कर के पेपर में एक बहुत ही अच्छा टाइटल आया था, जब उन्होंने प्रधानमंत्री पद की, मतलब प्रधानमंत्री पद की शपथ भी नहीं लिया था उन्होंने, ठीक। जब मन, सोनिया गांधी ने उनका प्रधानमंत्री अपॉइंट किया था, मतलब बोल दिया था कि हमारी तरफ से प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह रहेंगे, तो दैनिक भास्कर में बहुत ही अच्छा फ्रंट पेज में ही आया था, टाइटल आया था, और टाइटल ये था कि <clears throat> मन पर सोनिया का और मोहन का देश में राज। मन मोहन, मन पर सोनिया का और देश पर मोहन का राज, दोनों को जोड़ दो तो मनमोहन हो जाता है। क्योंकि मनमोहन सिंह कुछ बोले ही नहीं, उदार ही रहे वो, तो कुछ काम ही नहीं किए। जो भी किया काम, ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं किए, मगर अपने मन से नहीं किया वो बेचारा। जो भी बोलते थे वो गांधी परिवार के सदस्यों के द्वारा कहा जाता था। ठीक, तो ये टाइटल छापा था दैनिक भास्कर में। ठीक, क्लियर। तो उदार कौन हुआ? मनमोहन हुआ। तो आंसर क्या हो जाएगा? मनमोहन सिंह। आंसर क्या हो जाएगा? मनमोहन सिंह। उदारीकरण नीति से कौन संबंधित? मनमोहन सिंह। भारत में उन्नीस सौ इक्यानवे तक कितने उद्योग सरकारी नियंत्रण में थे? पॉइंट वाली पॉइंट क्वेश्चन है ये। क्या लिखा हूं? नाइनटीन नाइनटी वन, उन्नीस सौ इक्यानवे। तो 250, मतलब 1956 में जब हमने लाइसेंस प्रोसेस स्टार्ट किया था तब हमने 256 उद्योगों को लाइसेंस दिया था। धीरे धीरे समय बढ़ा और यहाँ पर हमने कुछ कंपनियों को क्या किया, प्राइवेट सेक्टर में दे दिया। ठीक, और 1991 आते तक ओनली केवल 18 उद्योग गवर्नमेंट के कंट्रोल में थे। कितने उद्योग? 18 उद्योग। तो आंसर क्या हो जाएगा? 18। आंसर इज सी, कि उन्नीस सौ इक्यानवे तक 18 उद्योग गवर्नमेंट के कंट्रोल में थे या सरकारी नियंत्रण में थे। कुटीर उद्योगों को बढ़ावा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेखित किया गया है? Promotion of cottage industries in mention in which article of the Indian constitution. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का लेसन 4 है या लेसन या भाग 4 है, जिसका नाम है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो आर्टिकल है ये 36 से 51 तक, और इसी में ही आर्टिकल 43 है। इसी आर्टिकल 43 में कहा गया है कॉटेज, कॉटेज इंडस्ट्रीज या कुटीर उद्योग के बारे में। ठीक है, तो कुटीर उद्योग का बढ़ावा देने के लिए कौन से आर्टिकल में है? 43 में है। तो आंसर इज ए. ठीक, फिर उसके बाद सार्वजनिक उपक्रम के उद्योगों की शुरुआत कब हुई? सार्वजनिक उपक्रम के उद्योग, सार्वजनिक, सार्वजनिक उपक्रम किसको कहा जाता है? जिसमें प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों क्या हो, मिक्स्ड हो, मतलब उसमें प्राइवेट सेक्टर का भी हिस्सा हो और गवर्नमेंट सेक्टर का भी हिस्सा हो। ऐसे इंडस्ट्रीज क्या कहलाते हैं आपके? सार्वजनिक इंडस्ट्रीज कहलाते हैं। तो इसकी शुरुआत हुई थी 1991 में, जब हमने प्राइवेटाइजेशन मतलब निजीकरण की शुरुआत की थी। ठीक, हमने क्या किया था, कुछ उद्योगों को प्राइवेट सेक्टर को दे दिया, आप संभालो, और कुछ उद्योगों को सरकार के नियंत्रण में रखा और उसमें भी प्राइवेट का हिस्सा रखा। तो हमने जब दोनों को मिक्स किया तो एक नया संस्था जन्म ली, इसे बोला जाता है सार्वजनिक उपक्रम। और इसकी शुरुआत हुई थी 1991 में, जब हमने निजीकरण की नीति अपनाई। ठीक, तो आंसर इज डी, 1991।
फिर उसके बाद भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की शुरुआत किस नीति के तहत की गई? Under which policy foreign direct investment was started in India? कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की शुरुआत कब हुई? आपके MPPSC में एक विदेशी निवेश करके टॉपिक है, ठीक, यहां मैं इसको सिर्फ आंसर बता रहा हूं, क्लियर। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश क्या होता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्या होता है, वो आपको मैं विदेशी निवेश वाला जब टॉपिक पढ़ाऊंगा तब उसमें आपको उसमें डिटेल बताऊंगा, मगर थोड़ा सा एक हिंट कर देता हूं ताकि ये क्वेश्चन बने। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश ये होता है कि कोई विदेशी कंपनी या व्यक्ति भारत में आकर के निवेश करे, मगर निवेश करे तो ही केवल विदेशी या fdi नहीं कहलाता। अगर टोटल इन्वेस्टमेंट का 10% या उससे ज्यादा इन्वेस्ट करेगा वो तो ही वो fdi कहलाएगा। मान लीजिए 1 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट करना है और उसमें से अगर कोई विदेशी कंपनी या विदेशी व्यक्ति 10% या उससे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेगा तो ही वो fdi कहलाएगा। और fdi के लिए रूल रेगुलेशन बनाती है rbi, ठीक। तो क्वेश्चन पूछा है भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की शुरुआत किस नीति के तहत की गई? तो जब हमने फ्री मार्केट खोला, सबके लिए अपना बाजार खोल दिया, तो हमने क्या अपनाया था? ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण। तो प्रत्यक्ष विदेशी निवेश भी तभी हुआ जब हमने सबके लिए दरवाजे खोल दिए। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? वैश्वीकरण। आंसर क्या हो जाएगा? ग्लोबलाइजेशन, ठीक, ओके, क्लियर। चलिए नेक्स्ट, किस औद्योगिक नीति को अर्थव्यवस्था के अंधकार युग के रूप में देखा जाता है? First, second, third and fourth, ठीक। तो अंधकार का युग हमने क्या किया था, जैसे मैंने आपको बताया था क्लोज इकोनॉमिक्स, तो क्लोज इकोनॉमिक्स में हमने क्या किया था कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट टोटली क्लोज कर दिया था, और इसके चक्कर में हमारी अर्थव्यवस्था इस कंडीशन पे पहुंच गई थी कि हमें अपना 100 टन सोना विदेशी बैंक या विदेशों में जमा करना पड़ा, ठीक, इतनी कंडीशन खराब हो चुकी थी, फाइनेंशियल इमरजेंसी की परिस्थिति उत्पन्न हो गई थी। भले फाइनेंशियल इमरजेंसी वित्तीय आपातकाल नहीं लगा और ना कभी लगेगा जीवन में, मगर वो कंडीशन आ चुकी थी। तो ये हुई थी हमारी तीसरी औद्योगिक नीति के कारण, उसके कारण आई थी, जिसमें हमने क्लोज इकोनॉमिक्स अपनाया और आयात निर्यात को टोटली बंद कर दिया था। तो अंधकार युग कब शुरुआत हुआ हमारा? तीसरी औद्योगिक नीति के तहत, थर्ड इंडस्ट्रीज पॉलिसी के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था को अंधकार का युग देखना पड़ा, ठीक, क्लियर। फिर उसके बाद कितने उद्योगों के लिए लाइसेंस लेना अनिवार्य हुआ? तो अभी कुछ देर पहले मैंने बताया कि हमने उदारीकरण की जो नीति अपनाई उसमें लाइसेंस प्रोसेस को सरल कर दिया, या हम ये बोल सकते हैं कि लाइसेंस की प्रोसेस को समाप्त ही कर दिया। मगर कुछ इंडस्ट्रीज ऐसे थे जिनके लिए हमने लाइसेंस लेना कंपलसरी किया। एक था आपका अल्कोहलिक, मतलब अल्कोहल, दूसरा आपका विस्फोटक पदार्थ, तीसरा ज्वलनशील, चौथा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड पांचवा आपका केमिकल्स इंडस्ट्रीज। तो इन पांच उद्योगों के लिए हमने लाइसेंस देना कंपलसरी किया, ठीक। और अल्कोहलिक में आपका तंबाकू भी आ जाएगा, ठीक है। तो इन पांच उद्योगों के लिए हमने लाइसेंस देना कंपलसरी किया, अल्कोहलिक, विस्फोटक, ज्वलनशील, रासायनिक और आपका इलेक्ट्रॉनिक्स।
ठीक, तो कितने उद्योगों के लिए? पांच उद्योगों के लिए लाइसेंस लेना हमने क्या किया? अनिवार्य किया। क्लियर? ठीक, फिर उसके बाद मिश्रित अर्थव्यवस्था को किस औद्योगिक नीति के तहत अपनाया गया? तो मैंने आपको अभी कहा कि जो अर्थव्यवस्था का स्वरूप अपनाया गया था 1948 में, जिसमें हमने क्या किया था कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और समाजवादी अर्थव्यवस्था, मतलब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था उसको बोलते हैं जो केवल लाभ पे काम करता है, जिसका मकसद ही होता है केवल प्रॉफिट कमाना। ठीक, मगर जो समाजवादी अर्थव्यवस्था होता है वो बोलता है कि नहीं, लोगों को फैसिलिटी दो, लोगों को सुविधाएं दो, पैसा तो अपने आप आ जाएगा। मगर समाजवादी मतलब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था बोलता है नहीं, लोगों के पास पैसा होगा तो फैसिलिटी वो अपने आप ही ले आएंगे, मतलब ये प्राइवेट सेक्टर करता है। ठीक, और गवर्नमेंट सेक्टर क्या करती है कि लोगों को सुविधाएं देती है, पैसा तो देती है वो, मगर उनका फोकस किस पे रहता है? सुविधाओं पर। प्राइवेट सेक्टर नहीं, काम करोगे तो पैसा है, एक भी दिन छुट्टी हुआ तो आपका एक दिन की सैलरी कटेगी। मगर गवर्नमेंट सेक्टर में ऐसा नहीं होता। ठीक, वहां पर आपकी रात के बारह बज के एक मिनट हुआ, मतलब एक तारीख हुआ, तीस तारीख को रात के बारह बज के एक मिनट हुआ, मतलब दूसरे दिन एक तारीख हुआ तो आपके अकाउंट में पैसा। मगर प्राइवेट सेक्टर में दस तारीख भी हुआ तो भी सैलरी नहीं। ठीक, बारह पंद्रह तारीख को कब होगी सैलरी फिक्स नहीं, और कहीं बीमार पड़े हैं तो एक दिन का पूरी सैलरी काटेगा। तो वो फोकस करता है पैसे पर, प्रॉफिट पर, उसको पैसा कमाना है, वो लोगों की फैसिलिटी पर, ह्यूमन फैसिलिटी पर फोकस नहीं करता। तो जो केवल प्रॉफिट पे काम करता है, पैसे पे काम करता है, वो प्राइवेट, वो कैपिटलिज्म होता है, पूंजीवादी होता है। और जो समाजवादी होता है वो बोलता है कि नहीं, लोगों को सुविधाओं पर ध्यान दो, उनको फैसिलिटी <coughs> ह्यूमन फैसिलिटी दो, पैसा वो अपने आप कमा लेंगे। अगर लोगों के पास सुविधाएं होगी तो पैसा कमा लेंगे वो। हम जब आज़ाद हुए तो हमको दोनों की जरूरत थी, हमें लोगों को रोजगार भी देना था, मतलब हमको पैसा भी कमाना था, और हमें अपने लोगों को सुविधाएं भी देनी थी। तो हमने क्या किया, पूंजीवादी और समाजवादी दोनों को लाया और मिला करके एक कर दिया। तो जब दोनों को मिला करके एक किया तो एक नई अर्थव्यवस्था आई, जिसे बोला जाता है मिक्स्ड इकोनॉमिक्स या मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था को कब बनाया गया था? 1948 में, पहली industries policy में, जिसको श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने लाया था। भारत में आयात निर्यात पर लगा प्रतिबंध कब हटा? तो कॉमन सेंस की बात है ये कि जब हमने <clears throat> उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण की नीति अपनाई चौथी औद्योगिक नीति में, जिसके कारण हमारे इंडस्ट्रीज, हमारी अर्थव्यवस्था जो पटरी से उतर गई थी वो फिर से पटरी पर आ गई। अर्थव्यवस्था रूपी जो ट्रेन थी जो पटरी से उतर गई थी वो फिर से पटरी पे चढ़ गई। तो वहां पर हमने आयात निर्यात को भी क्या किया, बैन से हटाया। तो कौन सा समय था वो? 1991 का समय। ओके, ठीक। फिर उसके बाद बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस औद्योगिक नीति के तहत हुई? First, second, third and fourth. तो देखो, दूसरी जो फाइव इयर्स प्लानिंग थी ठीक, इसका टाइम पीरियड था 56 से 61। और जो दूसरी industry policy थी ये आई थी 1956 में, और यहीं से भारत में हैवी इंडस्ट्रीज बनना स्टार्ट हुआ था। मगर जो दूसरी 5 इयर्स प्लानिंग थी, यहां पर क्या हुआ था कि 3 हैवी इंडस्ट्रीज हुए, एक भिलाई स्टील प्लांट छत्तीसगढ़, एक आपका दुर्गापुर स्टील प्लांट वो आपका पश्चिम बंगाल, और एक आपका राउरकेला स्टील प्लांट, ठीक, झारसुगड़ा, ठीक है, मतलब क्या बोलेंगे, सॉरी उड़ीसा, क्लियर, ठीक है, ओके। तो ये 3 जगह क्या हुआ था आपका, ये हैवी इंडस्ट्रीज लगा था। मगर यहां पर Bokaro steel plant, Bokaro steel plant नहीं लगा था। बोकारो स्टील प्लांट आपका लगा था तीसरी पंचवर्षीय योजना में, थर्ड फाइनेंशियली प्लानिंग में लगा था, और ये टाइम पीरियड था आपका 61 से 66 तक। मगर इंडस्ट्रीज पॉलिसी दूसरी ही थी, 5 इयर्स प्लानिंग तीसरी थी, और ये बोकारो स्टील प्लांट किसके सहयोग से लगा था, रूस के सहयोग से लगा था, ठीक है ना। बोकारो पड़ेगा तुम्हारा झारखंड में, ठीक है, ओके। तो बोकारो स्टील प्लांट तीसरी पंचवर्षीय योजना के तहत था, मगर industry policy कौन सी थी, दूसरी थी। तो क्या पूछा है क्वेश्चन, बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस औद्योगिक नीति के तहत हुई, तो आंसर हो जाएगा सेकेंड। industry policy पूछा है ना, तो सेकेंड। अगर 5 इयर्स प्लानिंग बोलता तो थर्ड आता, ठीक। फिर उसके बाद 1991 में प्रस्तुत चौथी औद्योगिक नीति के तहत कितने उद्योग सरकारी नियंत्रण में थे? How many industries were under government control under the fourth industry policy presented in 1991? Question को दो प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा है 1991, कब क्या बोला है, 1991 में कितने उद्योग सरकार के नियंत्रण में थे। अगर 1991 लिखा है तो इसका आंसर होगा 3, ठीक। और अगर 1991 नहीं लिखा है, केवल पूछ रहा है कि वर्तमान में कितने उद्योग सरकार के नियंत्रण में है, तो आंसर हो जाएगा 2, एक railway और एक परमाणु। अभी एट द प्रेजेंट 2 उद्योग सरकार के नियंत्रण में है, मगर 1991 में 3 उद्योग सरकार के नियंत्रण में थे, ठीक। तो वहां 1991 पूछा है तो आंसर होगा 3, अगर एट द प्रेजेंट बोला तो आंसर हो जाएगा 2, क्लियर, ठीक। फिर उसके बाद लास्ट क्वेश्चन, औद्योगिक नीति से संबंधित कौन सा कथन सही है? देखो इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका एकदम इजी मैं बता रहा हूं। पहला पूछा है औद्योगिक नीति स्वतंत्रता पूर्व, पूर्व प्रस्तुत की गई, औद्योगिक नीति के तहत उद्योगों के विकास की शुरुआत हुई, भारत में दूसरी औद्योगिक नीति को उद्योगों का मैग्ना कार्ट कहा जाता है। ध्यान देना, <clears throat> कौन सी औद्योगिक नीति संबंधित कथन सही है पूछा है ना, तो औद्योगिक नीति स्वतंत्रता पूर्व प्रस्तुत की गई, गलत, क्योंकि मैं शुरू में ही बोला कब आई थी, 1948 में। कब आई थी आपकी, 1940, 1948 में आई थी। पहली औद्योगिक नीति कब आई थी? 1948 में आई थी। तो स्वतंत्रता पूर्व आया मतलब ये गलत हो गया। अब देखो पहला वाला गलत है तो पहला किसमें किसमें है? इसमें है और इसमें है, तो ये गलत, ये गलत, ठीक, तो ये दोनों गलत, तो चौथा ऑप्शन आपका है सभी सही, तो ये भी गलत। तो आंसर क्या हो जाएगा? दो और तीन। ये एक तरीका है इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने का कि अगर आपको पहला पता है ऑप्शन में देख लो, अगर वो है तो ठीक, नहीं है तो उसको काट दो। फिर तो कई सारे एक दो, दो आंसर तो कटे आएंगे आपके, फिर दो बच जाएगा, दोनों को मिला लो, अब एक में दोनों में से एक तो आंसर हो गई, मगर मैं इसको पूरा एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो औद्योगिक नीति स्वतंत्रता पूर्व प्रस्तुत की गई थी, नहीं, गलत है। औद्योगिक नीति के तहत उद्योगों के विकास की शुरुआत हुई, हाँ, वहीं से industry policy बनी और धीरे धीरे इंडस्ट्रीज बूम किया। भारत में दूसरी औद्योगिक नीति को उद्योगों का मैग्ना कार्ट कहा जाता है, हाँ, क्योंकि ये वही समय था 1956 जब उद्योगों के लिए लाइसेंस कंपलसरी किया गया, ठीक, हैवी इंडस्ट्रीज की शुरुआत हो गई भारत में और बड़े बड़े उद्योग लगने लग गए। तो एक तरीके से भारतीय अर्थव्यवस्था जो डूबी हुई थी वो फिर से अपने जगह पर धीरे धीरे चलने लग गई थी और यहीं से भारत में बड़े बड़े उद्योग स्थापित हुए, इंडस्ट्रीज भी धीरे धीरे ग्रोथ करने लग गई थी, ठीक है। तो इसीलिए दूसरी औद्योगिक नीति को भारतीय औद्योगिक नीति का मैग्ना कार्ट कहा जाता है, ठीक है ना, क्लियर, ओके। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवल दो और तीन सही है, ठीक। ये हमारा 25 क्वेश्चन एमसीक्यू सीरीज का आज पहला वीडियो। इसी तरह और धीरे धीरे एक एक टॉपिक का आपको मैं एमसीक्यू लाता रहूंगा और मैं ये उम्मीद करूंगा कि आपको आज का ये एमसीक्यू ऑनलाइन सीरीज पसंद आया होगा और ये भी उम्मीद करता हूं कि इसमें से कुछ क्वेश्चन ओके आपसे जो बने होंगे तो ठीक है, और अगर नहीं भी बने होंगे तो भी अगर अब इसमें से कोई क्वेश्चन आएगा तो आपसे बनेगा आपके एग्जाम में। हमारा मकसद ये है कि हम आपका कम समय में बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी करा सकें, ठीक, क्लियर। और अगर किसी प्रकार का आपको कोई डाउट हो, ठीक, तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। और अब वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक। और कोई दिक्कत हो या कोई तकलीफ हो आपको तो कमेंट्स कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो मैं फिर आपके लिए लेकर के आऊँगा और एक नए टॉपिक के साथ। और इसके साथ ही आज मैं आप लोग को सबको गुड बाय, नमस्ते, जय हिंद, जय भारत।